हेलो, हम लोगों ने सॉल्यूशन निकाल लिया है इंग्लिश का। बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा, तकरीबन हम लोग को इस, इसके ऊपर तीन से चार घंटा वर्कआउट किया है। तीन घंटा तो एग्जाम ही था, और उसके बाद हम लोगों ने ये सॉल्यूशन आप लोगों के लिए निकाला है। तो इंट्रोडक्शन की तो ज़रूरत है नहीं, क्योंकि हम लोगों ने पिछली बार आपको हिंदी का पीडीएफ दिया हुआ था सॉल्यूशन का। आइए आज हम लोग इसी सीरीज़ में इंग्लिश के आंसर्स को देखते हैं। पूरे answers all to all correct हैं, हम लोगों ने क्रॉस चेक भी कर लिया है। फिर भी अगर आप लोगों को कोई डाउट होता है तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करिए, मुझे बताइए। अगर आप लोगों के कमेंट सही लगेंगे मुझे तो मैं उसे टैग कर दूंगा। Okay, thank you. Let's start reading skills. पहला हम लोग का फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर एक कॉम्प्रिहेंशन है, ठीक है। इसका हम लोग फर्स्ट सीधे एमसीक्यू देखते हैं, क्योंकि मैंने पूरे कॉम्प्रिहेंशन को तीन से चार बार आकर रीड किया है। फर्स्ट जो क्वेश्चन है, which of the following statement best describes the difference between renewable energy and alternate energy resources. तो इसका answer बी हो जाएगा। Renewable energy sources are inexhaustible whereas alternate energy sources could be exhaustible. इसका answer बी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन क्या है, टोन। तो यहाँ देखिए क्या है, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट समझने वाली बात है। ये टू मार्क क्वेश्चन है, यहाँ आपसे टोन पूछा जा रहा है और टोन में क्या है, एक सेंटेंस क्या दिया है, however thanks to increase demand, यानी कि जो स्पीकर है वो यहाँ पे थैंकफुल है, यानी कि ग्रेटफुल है। तो यहाँ ग्रेटफुल, प्लीजेंट, ऐसा कुछ टाइप का टोन हो सकता है, बट एग्जैक्ट टोन क्या है अभी आप लोग मुझे बताइए इस बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। और complete the sentence appropriately. In the past alternative energy sources were not use much by the consumers because, तो यहाँ तो हम लोगों ने देख ही लिया है, ऊपर यहाँ पे दिया हुआ है, किस नंबर में दिया हुआ है, हाँ यहीं पे फोर्थ नंबर में फर्स्ट लाइन में क्या है कि ये सो एक्सपेंसिव है, यानी कि दैट हम लोग इसको बना के लिख सकते हैं कि बहुत एक्सपेंसिव है। फिर फोर्थ नंबर में क्या है, क्वेश्चन पढ़ना है कि एंटोनिम्स है, और यहाँ सीधे दिख रहा है एग्जॉस्टिबल इनएग्जॉस्टिबल एक दूसरे का एंटोनिम उल्टा है, और पैसेज में भी एक्चुअल answer यही है, तो इसका answer भी बी हो जाएगा। और फिर यहाँ leader of renewable energy pack, तो ये क्या हो जाएगा, विंड एनर्जी हो जाएगा। और रीजन, रीजन हम लोग कॉम्प्रिहेंशन में से देख के स्पेसिफाई कर सकते हैं, ठीक है। सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या है, ये आपको डिफरेंस बताना है, जो कि आप लोग पूरी तरह से कॉम्प्रिहेंशन में से ही देख के कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन answer सीरीज में। What is the message conveyed by the passage. देखिए ये एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है। There are plenty of renewable energy resources, option number C पढ़ रहा हूं मैं। There are plenty of renewable energy resources that can be used to replace traditional energy resources. और डी क्या है, क्योंकि वन ए और बी नहीं लगता मुझे, क्योंकि ओनली those resources या विंड एनर्जी, एक एनर्जी के बारे में बात की नहीं जा रही है यहाँ, यहाँ ज़्यादा एनर्जी के बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ ऑप्शन सी और डी ऐसा लगता है, बट स्टिल यहाँ पे मैंने ऑप्शन सी को answer किया है, क्योंकि यहाँ पे कोई इमर्जिंग ट्रेंड्स नहीं दिखा रहा है। यहाँ ये दिखा रहा है क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, रुकिए रुकिए, यहाँ पे जो सेकेंड नंबर स्टेंसा शुरू हो रहा है वहाँ पे क्या लिखा है, we know now know that alternative energy sources are the sources we use to supplement और इवन रिप्लेस ट्रेडिशनल एनर्जी। यानी कि यहाँ पे क्या बात की जा रही है, ट्रेडिशनल एनर्जी को रिप्लेस करने की। <coughs> सॉरी, यहाँ इस बारे में बात की जा रही है तो यहाँ हम लोग को डायरेक्ट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। फिर यहाँ ट्रू और फॉल्स का स्टेटमेंट, तो देखिए hydro electricity as a renewable energy source is used for residential as well as commercial purposes. तो ये हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी क्या है एक प्रकार का अल्टरनेट एनर्जी, और ये धीरे धीरे अब यूज हो रहा है, बट क्या हम लोग अपने घर में कभी यूज करते हैं तो रेजिडेंशियल, तो ये मेरे ख्याल से ये फॉल्स हो जाएगा। आप लोगों को कुछ लगता है तो आप लोग भी प्लीज़ कमेंट में मुझे बताइए, अगर आप लोग के answer सही होंगे तो मैं उसे भी लाइक भी कर दूंगा और बताऊंगा भी कि आप क्या गलत है या सही है। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ एक ये थोड़ा इजी कॉम्प्रिहेंशन है, इसमें क्या है कि एक रीजन बताना है कलरफुल बैच क्यों सोन हुआ। तो यहाँ सीधे सीधे answer दिख रहा है कलरफुल बैच क्यों सोन हुआ कि जो इवेंट है हंड्रेड ईयर्स होने पे टू थाउजेंड सेवन में वो एक ओकेजन बन सके, इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे इसको इस लाइन का यूज हुआ इस रीजन के लिए। और फिर question number two, from paragraph one हम लोग क्या इन्फर कर सकते हैं, स्काउट मूवमेंट वाज सेटअप। तो कब सेटअप हुआ था भाई, पैराग्राफ वन में दिया हुआ है कि नाइनटीन जीरो सेवन में सेटअप हुआ था, और हम लोग कुछ कुछ लिख सकते हैं। और ये थ्री नंबर तो भाई बहुत ईजी क्वेश्चन है, टेन ईयर्स का डिकेड तो हंड्रेड ईयर्स से क्या हो जाएगा, सेंचुरी हो जाएगा, कितना ईजी है ना। फोर नंबर क्या है, रीडिंग पैसेज से हम लोग एड्स टू स्काउटिंग और स्काउटिंग फॉर बॉयज से क्या मिलता है, तो ये हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। एक मिनट, हम कौन सा कौन सा, हाँ सेकेंड जो वाला है उसमें एड्स टू स्काउटिंग और स्काउटिंग फॉर बॉयज़ दोनों का डिफिनीशन दिया हुआ है, हम लोग उसको इंटरमिक्स करके हम लोग इसका answer दे सकते हैं। चूँकि हम लोग को आगे बढ़ना है तो हम लोग इसे करते हैं। और फिर क्या है, वन वर्ल्ड वन प्रॉमिस। यहाँ पे जो राइटर वो क्या बता रहा है कि एक वर्ल्ड जो है वो उसका एक फैमिली मान रहा है उसे, जैसे कि अभी हम लोगों ने जी ट्वेंटी में देखा one world one one earth one family one future, उसी टाइप का कुछ यहाँ पे मैसेज है। इसको हम लोग को हल्का एक्सप्लेन, वन मार्क तो क्वेश्चन ही है। और तीसरा नंबर जो है, यानी कि लास्ट में जो क्वेश्चन है सिक्स नंबर, इसका answer क्या हो जाएगा, इसका answer हो जाएगा थाईलैंड हो जाएगा, क्योंकि थाईलैंड नाइनटीन फिफ्टी सेवन नाइनटीन इलेवन में यानी कि सबसे लेट से ये सब कुछ चीज़ को लॉन्च करता है, इसलिए उसका ऑप्शन सी हो जाएगा। सो थैंक्स आप लोग को यहाँ तक देखने के लिए। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। सात, list two reasons why a flame was lit at Baden Powell's grave in two thousand seven. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए <clears throat> ऐसा क्यों किया गया था, इसके दो रीजंस क्या हैं। पहला रीजन है कि सौ साल पूरे हो गए थे स्काउटिंग को, और दूसरा रीजन है कि बेडन पॉवेल जो है ब्रिटिश जनरल, इनका डेढ़ सौवां जन्मदिन था। ठीक है, यही दो मेन रीजंस हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन यानी कि लास्ट क्वेश्चन एट नंबर क्या है, नाइनटीन जीरो सेवन से टू थाउजेंड सिक्स में क्या रिजल्ट हुआ। तो यहाँ तो डिसअपॉइंटिंग तो कुछ हुआ नहीं, क्योंकि सब कुछ अच्छा हुआ, इनकंसिस्टेंस भी नहीं हुआ, यूनिफॉर्म भी नहीं हुआ, तो मेरे ख्याल से यहाँ इंकरेजिंग यानी कि बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर आप लोगों ने कुछ और भी भरा है तो आप लोग कमेंट में मुझे बता सकते हैं, या आप लोगों को लगता है कि कुछ और भी ऑप्शन होगा तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे बताइए। एंड यस, ये सब के लिए मैंने बहुत ही ज़्यादा रिसर्च किया है, तो ये सब मैं ऐसे ही हवा में नहीं बोल रहा हूँ, सब मेरे पीछे बहुत ज़्यादा रिसर्च छुपा हुआ है, इसके बाद मैं ये कंक्लूजन पे ये answer बता रहा हूँ आप लोग को। चलिए यहाँ तक मुझे लगता है कि आप लोग के मैक्सिमम क्वेश्चन answer सही हुए होंगे। अब हम लोग का सेक्शन बी शुरू होता है, ग्रामर और क्रिएटिंग स्किल्स का। क्या है, complete any ten of the twelve task as directed, जैसे कि बताया गया, ठीक है। तो पहला क्या है, enclosed is the report that तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले इज से शुरू हो रहा है, तो समराइज या समराइजेज ही होगा, ठीक है, बाकी कुछ नहीं होगा, क्योंकि इज यानी कि प्रेजेंट टेंस होता है और वहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट का सेंस भी नहीं आ रहा है, ठीक है, क्योंकि स्टे द कंडक्टेड, तो यहाँ समराइज एक ही रिपोर्ट की बात हो रही है, तो यहाँ समराइजेज लग जाएगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, the cake recipe was too sweet for my liking but the texture was perfect. अब रुकिए रुकिए, बट, बट क्या होता है, ये एक निगेटिव सेंस को दर्शाता है, लेकिन ये अच्छा है लेकिन यहाँ खराब है, ये खराब है लेकिन यहाँ अच्छा है। तो यहाँ बट के बाद क्या sense, the texture was perfect, यानी कि यहाँ बट के बाद पॉजिटिव थिंकिंग दिखाया जा रहा है। तो फिर जरूर ऐसा होना चाहिए कि बट के पहले सेंटेंस में कुछ ना कुछ निगेटिव हो। तो यहाँ क्या चेंज हो सकता है, the cake recipe was too sweet for my liking, तो यहाँ टू को हम लोग चेंज करके नॉट कर सकते हैं। टू को क्या कर देंगे, नॉट। एक बार बोल के अभी आप लोग देखिए, ऐसे सरप्राइज होने की जरूरत नहीं है। The cake recipe was not sweet for my liking but texture was perfect, ठीक है। कुछ और लिखा है आप लोगों ने तो मुझे बताइए, मैं देखता हूँ। Mary and Peter has a conversation, ठीक है। What kind of skills have you imbibed from this volunteers work, ठीक है। मैरी एंड पीटर कन्वर्सेशन था, तो ये मैरी का क्वेश्चन है, तो डायरेक्ट हम लोग इतना कह सकते हैं मैरी आस्क्ड, ठीक है, ठीक है, ठीक है, दैट यू, तो यहाँ ऑब्जेक्ट तो है, ठीक है। Mary asked Peter that, Mary asked Peter, that नहीं लगेगा यहाँ पे, डब्ल्यू एच है। Mary asked Peter what kind of skills she had, समझ में आ रहा है ना, she had embedded from this, this का डैट बन जाएगा, डैट वॉलंटियर वर्क। आगे वाला क्या देखते हैं, इंग्लिश, यहाँ पे क्या दिख रहा है हम लोग को, Adam asked Emma why did, तो डिड क्यों नहीं लगेगा, क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट के टाइम में करते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट का नहीं है, किस टेंस में हम लोग इसे एक बार देख लेते हैं, यू डिड यू ऑप्ट, हाँ ये सिंपल प्रेजेंट टेंस में, सिंपल पास्ट टेंस में, सॉरी सिंपल पास्ट टेंस में, तो ये सिंपल पास्ट क्या बन जाएगा, पास्ट परफेक्ट बन जाएगा। तो डिड वही नहीं है, हैड सी नहीं होगा, she opted, she had opted for a career, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। फाइव नंबर हम लोग देखते हैं, यहाँ मैं एक एक चीज आपको समझाते हुए चल रहा हूँ। Please refer to the attached conference schedule and dash should be circulated among all attendees for their reference. तो यहाँ देखिए क्या है कि इट, इट का यूज कब होगा, जब वो एक ही पेपर होता और दिस देम प्लूरल के लिए, तो यहाँ पे अमोंग ऑल अटेंडीज लिखा हुआ है, तो यहाँ पे इट खत्म हो गया और दिस देम है, तो यहाँ पे देम है ये एक ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट का यूज यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे वर्ब है उसके बाद ना शुड, ये एक बार क्या है मॉडल वर्ब है, तो इसलिए यहाँ पे दिस का यूज होगा, क्योंकि दिस डॉक्यूमेंट्स जो है, दिस जो ये है उन्हीं को यहाँ पे सर्कुलेट किया जाएगा ऑल अटेंडीज में, ठीक है, रेफरेंस को। और सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है, the campaign focus is on reduce sugar intake. तो यहाँ पे ऑन के जगह पे मुझे लगता है कि ऑन के जगह पे टू होना चाहिए। अगर आप लोग को भी कुछ लगता है तो आप लोग मुझे प्लीज बताइए, बट मुझे अभी तक लगता है कि ऑन की जगह टू होना चाहिए। मैंने इसका आंसर चेक भी किया हुआ है। और देखिए, देखिए, देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन बहुत ही कंफ्यूजिंग लगता है, बट देखिए यहाँ क्या लिखा है, the study examines the association among exposure to sunlight and vitamin D levels in the body. तो यहाँ देखिए, देखिए दो चीज़ है, क्योंकि कहीं कॉमा नहीं है, सिर्फ एंड है, एक्सपोजर टू सनलाइट और विटामिन डी। तो दो चीज़ के लिए कभी भी अमोंग का यूज नहीं होगा, यहाँ बिटवीन का यूज होगा, इसीलिए हम लोग डायरेक्ट ऑप्शन सी पे चले जाएंगे, अमोंग की जगह पे बिटवीन, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, तो यहाँ क्या है, मेड मी, तो the opportunity to volunteer at the local bank made me, यानी कि ये हल्का पास्ट में गया, तो रियलाइजिंग, रियलाइजिंग बात खत्म, रियलाइज्ड, तो मेड मी रियलाइज्ड, रियलाइज्ड नहीं होगा, क्यों, क्यों नहीं होगा, क्योंकि क्या मैंने रियलाइज किया बस बात खत्म हो गई, नहीं, मेड मी टू रियलाइज या रियलाइज, तो ये बी और डी में से एक answer जरूर सही होगा, बट मुझे लगता है कि यहाँ रियलाइज ऑप्शन सही होना चाहिए। आप लोगों को कुछ लगता है तो बताइए आप लोग, ठीक है। English paper में लोग और आगे बढ़ते हैं। रिपोर्ट द डायलॉग, तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन था कि इसको रिपोर्ट क्या करना है। We missed your usual visit sir, I know I had to travel for work, clarified that the customer acknowledged this and clarified that he had to travel for work. Simple है ना। आगे क्या है 10 में, our school chess team has won, यहाँ सीधे सीधे दिख रहा है, will winning नहीं होगा, has been won, was winning कुछ नहीं होगा, ऑप्शन डी हैज वॉन सीधे सीधे सही हो जाएगा। Question number 11, the whispering leaves tell your tale, the silent stones, silent stones, stones echo your journey. मुझे ऑप्शन बी लगता है यहाँ पे, echo your journey. Question number 12, ये देखिए, इसका answer आप लोग कमेंट में मुझे बताइए कि the relationships of the country inflation rate and the GDP growth was analysed. तो क्या यहाँ पे रिलेशनशिप चेंज होगा या इन्फ्लेशन रेट चेंज होगा? ठीक है, एक हिंट देता हूँ, रिलेशनशिप ही चेंज होगा। चलिए देखते हैं आप लोग क्या बताते हैं मुझे कि करेक्शन में क्या होता है। <clears throat> वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, हम लोग मेनली 11 मिनट पे हैं। आप लोग ये वीडियो देख रहे होंगे तो ये वीडियो में भी प्रीमियर चल रहा होगा, बट ये वीडियो रिकॉर्डेड है। क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स, अब हम लोग आते हैं यहाँ पे राइटिंग स्किल्स पे, ठीक है। अब कुछ लिखने वाले वर्क आ गए। कपिल कविता के बारे में क्या था, तो यहाँ पे एक लिखना था आपको लेटर। सबसे ऊपर क्या होगा, सबसे ऊपर हो जाएगा आपका सेंडर एड्रेस, फिर क्या हो जाएगा <clears throat> सॉरी डेट हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा रिसीवर एड्रेस हो जाएगा, फिर सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर हल्का स्पेस, फिर डियर सर रेस्पेक्टेड सर जो भी लिख के सैल्यूटेशन लिख के अपना body of speech part of speech लिखें, जो कि दो पैराग्राफ में होगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे इसको एंड कर दिए, ऐसे नॉर्मली होगा। ऑप्शन बी में क्या है, राहुल रीता है डी आर के स्कूल के, प्रीत बिहार प्रेम नगर में आप लोग को लेटर लिखना है। मैंने यहाँ पे ऑप्शन ए वाला किया हुआ था। 5 का ये क्या है, एक सर्वे कंडक्टेड हुई, इसके ऊपर पैराग्राफ लिखना है, बट इससे ज़्यादा ईजी मुझे ये लगा। हाँ फ्रेंड्स, कमेंट्स जरूर से जरूर करें, आप लोगों को कुछ भी डाउट है तो, ऐसे हवा में नहीं रहे। यहाँ पे मैंने इसको यूज किया, यहाँ पे हम लोगों को इसके ऊपर एक कमेंट पास करना था, ठीक है, ये क्वेश्चन अभी कमेंट ही पास करना है, ठीक है। ग्लोबल लिटरेसी रेट, तो हम लोग इसको ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं कि global literacy rate is very useful our for our world, वैसे वैसे हम लोग वगैरह वगैरह करके और इसके डाटा को इंटरप्रेट करके हम लोग इसे लिख सकते हैं। ईजी था, ज़्यादा हार्ड नहीं था। वो सेक्शन सी पे आते हैं जो कि लिटरेचर, ये लास्ट सेक्शन है जो कि 40 मार्क्स का था, सबसे ज़्यादा मार्क्स का क्या था, लिटरेचर। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बनता है कि इसके आंसर्स हम लोग को जल्दी नहीं मिलते हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए इसके answer को देखते हैं। टेंथ मई डॉन ब्राइट क्लियर स्काई, क्या हुआ इस दिन?
What do you infer from the following statement? The inauguration would be the largest gathering ever of international leaders on South African soil. इससे आप क्या समझते हैं? तो ये जो इनॉग्रेशन है ये साउथ अफ्रीकन सॉइल पे सबसे बड़ा गैदरिंग था। सब हम लोग क्या समझ पा रहे हैं, हम सब लोग इसे समझ रहे हैं कि साउथ अफ्रीका को इस टाइम ब्लैक प्रेसिडेंट जब चुना गया तो इस टाइम इन लोगों को यहाँ पे रिस्पेक्ट मिलना शुरू हुआ। पूरे बाहर के लोग प्लेजेंटली बिसाइड हुए यहाँ पे आके। कुछ और भी हम लोग यहाँ पे वर्ड्स यूज कर सकते हैं जो कि यहाँ पे दिया हुआ है, प्लेजेंटली बिसाइड्स डिग्नेटरीज, ये सब आए और यहाँ पे अपना रिस्पेक्ट पे किए इनॉग्रेशन को, जिससे कि ये स्टेटमेंट लिखा गया। इसमें एक प्रकार से ऑनर दिखाया जा रहा है साउथ अफ्रीका का, जिसको कि बहुत पहले, बहुत ज़्यादा पहले नहीं, आउटलॉज समझा जा रहा था। आउटलॉज चैप्टर पढ़े होंगे तो आप लोगों को पता होगा, मैंने पढ़ा है। Explain in forty word the shift from white supremacy to a rainbow gathering. तो यहाँ क्या है, व्हाइट सुपरमेसी यानी कि अपार्थाइड का पॉलिसी, जो कि उस टाइम वहाँ पे जो उन लोगों ने, जिन लोगों ने इसे गुलाम किया हुआ था, ब्रिटिशर्स ने वो पॉलिसी यूज कर रहे थे। बट जब नेल्सन मंडेला ने प्रेसिडेंट बने, लोगों के मत से बने, यानी कि वहाँ पे एक कॉन्स्टिट्यूशन हुआ और लोग इलेक्शन किए, वोट किए, उसके बाद नेल्सन मंडेला प्रेसिडेंट बने। इस बारे में हम लोग लिख सकते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है, नियरली हम लोग चौदह मिनट पहुँच चुके हैं और मैं और जल्दी बोलने की ट्राई करता हूँ। Which phrase would correctly substitute pleasantly besides in the given sentence from the extract? Pleasantly besides से क्या फ्रेज हम लोग को लगता है, ये मैं आप पे छोड़ता हूँ, इसका answer आप लोग बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ बताइए बताइए, आप ही लोग बताइए, देखते हैं कमेंट में भी, आप लोग कमेंट बहुत कम करते हो। In the past the amphitheatre had been a seat for theatrical performances, but क्या ऐसा चैप्टर में कुछ दिया है? चैप्टर में तो दिया है, इसमें मीटिंग्स होती थी सैंडस्टोन की बनी हुई, तो मेरे ख्याल से स्टेटमेंट फॉल्स होना चाहिए। ठीक है, तो हम लोग अभी तक हाथ मिला के यहाँ तक पहुँचे हैं, अच्छा लग रहा है तो ठीक है। Any one could ramble on, ये from the diary of Anne Frank से है। तो अगर आप लोगों ने पहला वाला समझ लिया दूसरे वाला समझने की जरूरत है नहीं, फिर भी आप लोग इसे देखेंगे तो बन जाएगा। चलिए हाँ, अब यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि मस्ट है, ये करना ही था। Explain the contrast by stacks and few steps of keys. इससे क्या कॉन्ट्रास्ट बनता है? सिर्फ वन मार्क क्वेश्चन है तो ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, सिर्फ लिखना है कि इससे एक इमेजरी बनती है जो कि पोएट ने यूज की है कि जो लायन है या टाइगर, जो भी है, टाइगर है वो एक केज में बंद है, इसे हम लोग को लिख देना है। टू नंबर में क्या दिख रहा है? एंगर, परमिशन, एप्रीहेंशन, कॉन्फ्लिक्टेड। तो यहाँ टाइगर का फीलिंग परमिशन नहीं है, एप्रीहेंशन नहीं है, लेकिन एंगर कॉन्फ्लिक्टेड में से एक हो सकता है। बट आई थिंक कि कॉन्फ्लिक्टेड एंगर बोथ ही लगते हैं, बट आप लोग को जो लगता है आप लोग बताइए। चलिए आगे देखते हैं, और नियरली वीडियो पंद्रह मिनट पहुंच गया। कमेंट करिए इमेजरी पे, अभी तो ऊपर इमेजरी दिखाया तो ऊपर ये सब लिख देना, सब बता देना है, जैसे कि, अ, स्टॉक्स, विविड स्ट्रिप्स से हम लोग को वेलवेट क्वाइट का याद आता है, जैसे कि फ्यू स्टेप्स यानी कि वो अंदर है, वेलवेट क्वाइट यानी कि वो बहुत धीरे धीरे चलता है, क्वाइट रेज यानी कि चुपचाप है, साइलेंटली एंग्री है, ऐसा ऐसा हम लोग लिख सकते हैं इमेजरी। क्लियर एंड ब्राइट, तो क्लियर एंड ब्राइट को विविड, जैसा कि विविड वर्ड है, ये दर्शा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप लोग को मेरे कुछ आंसर्स अटपटे लगते हैं या गलत, या गलत नहीं मतलब जो भी अलग लगते हैं, तो आप लोग मुझे बताइए।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पहला हम लोगों ने कर लिया तो दूसरे वाले को उतनी जरूरत तो है नहीं, फिर भी लाइन्स ये क्या बताते हैं, तो ये एक रियलाइजेशन बताते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा टू का। आगे देखते हैं हम लोग any four questions. Letter to God में आयोनी क्या थी, तो यहाँ आयोनी स्टेटमेंट क्या थी, इसके लिए मैंने आप लोगों के लिए कुछ तैयार किया हुआ है, आइए मैं आपको वो दिखाता हूँ। फ्रेंड्स आयोनी यहाँ पे क्या है कि जो कॉलिग्स होते हैं और पोस्ट मास्टर, ये लोग लेंको के लिए पैसे जमा करते हैं कि, कि लेंको को पैसे मिल सके, क्योंकि लेंको ने एक लेटर गॉड को लिखा होता है, तो जो पोस्ट ऑफिस मास्टर था वो अप्रिसिएटेड रहता है उस लेटर से, जो इसके लिए उसका हेल्प करता है। यही चैप्टर की मेन आयोनी है। फिर अगला क्वेश्चन क्या है, बेकर ऑफ गोवा के बारे में है कि वो लोग गोवन सोसाइटी में वे लोग चिल्ड्रन उन्हें एक कॉम्पेनियन, एक गाइड की तरह क्यों समझते थे, क्योंकि वे लोग रेस्पेक्ट करते थे और जो एल्डर, वो जो बेकर थे उनके आने से ही लेखक उठता था सो के, उनके जिंगलिंग थर्ड साउंड से। और जब वे लोग बच्चे लोग आके देखने लगते थे वो उसके बास्केट में क्या क्या रखा हुआ है, तो वो लेखक उन्हें समझाता भी था कि ऐसे नहीं करो। इस वजह से वो लोगों ने उसे कंपेनियन, गाइड और एक फ्रेंड टाइप का कहा है। अगला क्वेश्चन एक ये है कि एटीट्यूड कैसा होना चाहिए, तो optimistic attitude brings us lasting happiness, on the contrary negative attitude results in worry, tension and depression. तो इस टाइप का कुछ आंसर हम लोग लिख सकते हैं, तो ये सही हो जाएगा। आप लोग वीडियो पर से पढ़ भी सकते हैं कि आखिर क्या क्या लिखा हुआ है। आइए आगे बढ़ते हैं। तो अभी हम लोगों ने देखा ये सब क्वेश्चन का answer. देखिए फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिए कि आपको साइंस के answer सबसे पहले पूरे कंप्लीट आंसर्स आप लोग को मिले और आप लोग ये पता कर सके कि आखिर आप लोग को साइंस में क्या हुआ। ठीक है, बेलिंडा और अदर एनिमल्स क्या सोचते हैं कि वो ब्रेव है कि नहीं और फ्लाइंग नेचुरल है, आइए इसके भी answer मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो वो लोग कैसे रिएक्ट करते हैं, Belinda and the other animals who were previously described as brave reacted in a cowardly way. वे लोग थोड़े डरे हुए मैनर में बिहेव करते हैं, वे लोग बहुत ज़्यादा फेंक रहे थे, तो वे लोग फेंक रहे थे वो भी क्वेश्चन हम लोग मेंशन कर सकते हैं कि ये बेलिंडा बोल रही थी कि मैं इसे कर सकती हूँ, या फिर इंक ब्लिंक बोल रहा था मैं कि मैं लायन को चेस कर सकता हूँ। लेकिन उस टाइम क्या होता है, बेलिंडा पेल हो जाती है और क्राइड बहुत क्राइड करती है, चिल्लाती है, और मस्टर्ड भाग जाता है भोगते भोगते, और इंक हाँ घर के नीचे चला जाता है और लिटिल माउस रैन हो जाता है बहुत कम टाइम में। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन ये एक एक्सपर्ट वेरीफाइड answer है सीगल के बारे में। It did not succeed in the flight due to its hesitation and timidness. तो जो, जो यंग सीगल थी वो क्यों नहीं सेटिस्फाई हो रही थी, क्यों नहीं वो सक्सीड हो रही थी, क्योंकि उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा हेजिटेशन और टिमिडनेस था, जिस कारण से वह फर्स्ट अटेम्प्ट में मास्टर नहीं कर पाई। अब हमारे सामने ये फोर्टी मार्क्स को, forty, sorry, sorry, forty fifty words के क्वेश्चन है। क्या है कि भोली क्या उतने कॉन्फिडेंस से कह पाती अगर वो, वो पढ़ी लिखी नहीं होती तो, और हेनरी कौन था, और ये थिंक टैंक क्या करता है। तो आइए इसके answer भी मैं आप लोग को अच्छे से दिखाता हूँ। तो यहाँ answer है no, if Bholi would have been uneducated she would have never been able to refuse to marry Bishambar. Because इसका मतलब क्या हुआ कि अगर भोली पढ़ी लिखी नहीं होती तो वो बिशंबर से शादी करने को मना नहीं कर पाती, क्योंकि एजुकेशन एक ओनली रीजन था जो उसके अंदर कॉन्फिडेंस और स्ट्रेंथ पैदा किया कि वो अच्छे से बोल पा रही थी। क्योंकि लोग तो उसे क्या कहते थे, भोली कहते थे, बेकार लड़की कहते जो अच्छे से बोलने कहती थी, स्टैमर करती थी। ऐसा ऐसा हम लोग क्वेश्चन में लिखेंगे तो हम लोग को मार्क्स मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या था कि उसे रियल, ये अर्थलिंग्स के बारे में था ना, उनसे पहले है हेनरी, हेनरी हेनरी कौन था, एक वेटर था फ्रेंच होटल में, और सिबल के रूम में आया जो, और वो बहुत ही अच्छा रोल प्ले किया क्योंकि हेनरी नॉक किया तो वो जिससे कि मैक्स डरा और वो उसे पुलिसमैन समझ बैठा, ठीक है। तो हेनरी बहुत ही अच्छा रोल प्ले किया, आप लोग इसे पढ़ के आप लोग अपना answer भी मिला सकते हैं, आप लोगों ने क्या लिखा हुआ। अगला क्वेश्चन है अर्थलिंग्स के बारे में कि जो great and mighty think tank था वो क्या इंटरप्रेट कर रहा था लोगों के बारे में। तो वो इंटरप्रेट कर रहा था कि उस वो जो लिखा हुआ है लाइन उसके बारे में कि earthlings have discovered how to combine agriculture and mining, they can actually grow crop of silver and other metals and for cockle shells think tank interprets them as high explosives. यानी कि वो समझ रहे थे कि भारत के लोग, यानी कि जो दुनिया के लोग हैं अर्थ के, वे लोग, अ, मिट्टी से ही वे चांदी और मेटल्स उगाने लगते हैं। <laughs> फ्रेंड्स यहाँ तक हम लोगों ने कर लिया। अब यहाँ का क्या है, लास्ट का दो सिक्स मार्क क्वेश्चन है। ये इस पूरे क्वेश्चन पेपर का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ही ज़्यादा टिपिकल टाइप का क्वेश्चन है। तो यहाँ क्या है, वल्ली सेंसिटिव थी बट सेम टाइम पे वो फियरलेस थी। और क्या है, कोई और कैरेक्टर था हम लोग के बुक में fearless? Two stories about flies example देते हैं। तो देखिए टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग में दो कैरेक्टर्स थे। कैसे कौन से कैरेक्टर्स थे? दो कैरेक्टर्स थे जो कि हमें ये बता रहे थे कि क्या वल्ली की तरह कौन था, ठीक है। तो वल्ली फियरलेस थी। तो फ-, पहला केस में क्या था, एक था वो डकोटा जीरो एट एट का राइडर और फिर कौन था, एक यंग सीगल थी, बेबी सीगल। तो क्या बेबी सीगल फियरलेस थी? नहीं, वो तो डरती थी ना, तभी तो वो फ-, उसको ज-, जल्दी उड़ नहीं पाई। बहुत मुश्किल से वो जब टिमिड, उसका जो हंगर का, हंगरनेस था, उसके बाद वो मैडनेस हुआ हंगर की वजह से, जिस कारण वो उड़ी। यानी कि वो क्या थी, वो डरपोक थी। लेकिन जो ये डकोटा का राइडर था वो डरपोक नहीं था, इसलिए जो डकोटा का राइडर था D S zero eight eight का, वो चैप्टर का वो और वल्ली, ये दोनों मैच करते हैं यहाँ पे कैरेक्टर्स। तो यहाँ पे सबसे पहले वैली और एंड के बाद जो एक स्पेस दिख रहा है वहाँ पे वो आ जाएगा Dakota zero eight eight D S का राइडर। उसके बारे में हम लोग उसको कैरेक्टर्स में लिख सकते हैं कि जो वल्ली थी वो क्वेश्चनिंग थी, क्यूरियस थी, लोगों के बारे में क्विक ऑब्जर्वर थी, और वो जो था वो एक मस्त ही चैलेंजिंग आदमी था जो कि अपने फैमिली से मिलने को बहुत ही ज़्यादा उत्सुक था। वो अपने फैमिली से मिलने के लिए वो उतने तूफान में भी मिलने जाता है। ऐसा हम लोग answer बना के लिख सकते हैं। यहाँ तक आप लोगों ने वीडियो देख लिया तो jpmd को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। हम लोग सब्सक्राइबर वन के हो चुके हैं, इसके लिए आपको बहुत ही बहुत दिल से thank you, ठीक है। ये हम लोग के चैप्टर का, हम लोग के क्वेश्चन पेपर का लास्ट क्वेश्चन क्या है, प्रपोजल के बारे में एक स्पीच। बट ये क्या है, ये तो और वाले सेंस में था। तो प्रपोजल का स्पीच क्या है कि वे ये एक टफ क्वेश्चन है ना, लेटर लिखना है, तो ईजी भी है बट टफ उतना नहीं है। तो ये लेटर हम लोग कैसे, ये बिगिन का कैसे लेटर शुरू करना है ये बता दिया। तो वे क्या थे, वे दोनों बहुत ही ज़्यादा लड़ाई झगड़ालू थे वगैरह वगैरह। और एनी फ्रैंक से उसका कैरेक्टर कैसे मैच करता है, तो जो नटालिया है और एनी फ्रैंक है, ये दोनों का कैरेक्टर सेपरेट है। बट एनी फ्रैंक जो है वो चैटर बॉक्स थी, नटालिया भी लड़ाई झगड़ाली थी। तो ऐसे ऐसे वगैरह वगैरह हम लोग कुछ कुछ लिख सकते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन जो है कंपलसरी दो में से करना ही है। इसमें मैंने क्वेश्चन नंबर ए किया, ग्रिफिन ब्रिलियंस। तो यहाँ पे क्या है कि ग्रिफिन का ब्रिलियंस भी उतना ब्रिलियंस होने के बाद वो साइंस को कैसे फेड कर दिया, ये इसका एक मैं आपको डिटेल्ड answer दिखाता हूँ। ये फ्रेंड्स, तो ये हमारे सामने एक डिटेल्ड answer है, मैं इसको एक बार रीड कर देता हूँ, आप लोग समझ लेंगे। Hari Singh returns after regretting stealing money from Anil. He puts the money back in its place and goes to sleep. The next morning he wakes up late because of his night adventure. When he wakes up in the morning he finds that Anil had already woken up and even made some tea. He offered Hari Singh some then He took out a note and gave it to Hari Singh and said that he would be paid regularly paid from then. तो ये जो है सेकंड नंबर का answer था, फर्स्ट नंबर का नहीं, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको थोड़ा कंफ्यूज कर दिया। फर्स्ट नंबर का answer मैं बताता हूँ, ये सेकंड नंबर का answer था, हरि सिंह के बारे में वो क्वेश्चन था। फर्स्ट नंबर का answer देखता हूँ कि मेरे पास क्या है। ये फर्स्ट नंबर का answer है, Griffin brilliance as a man of science fades before his darkness fades, यानी कि वो बहुत ही ब्रिलियंस था, उसने एक ऐसी दवाई बनाई थी जिसको पी के वो बहुत गायब हो सकता था, वो एक ट्रांसपेरेंट बॉडी उसका हो सकता था, वो एक शीशे की तरह ट्रांसपेरेंट बट शीशे की तरह सॉलिड भी, सॉलिड भी हो सकता था। यहाँ बहुत से वर्ड्स हम लोग इस क्वेश्चन में ऐड कर सकते हैं, ये सिक्स मार्क क्वेश्चन है, नियरली हम लोग को इसमें सवा सौ वर्ड्स तो लिखना ही चाहिए एक पेज भर के। मैंने पेज भर के लिखा है, बट अब इंग्लिश का एग्जाम ओवर हो चुका है, मन में नहीं करना है बोलने का। तो बहुत बहुत thank you आपको ये वीडियो यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें जो कि अभी भी answerkey खोज रहे हो, क्योंकि आप अपने फ्रेंड्स को शेयर करेंगे और, अ, तो उनके भी हेल्प होगी और मेरी भी हेल्प होगी। So thanks for watching this video.